देश के प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी आज कांकेर के दोरे पर पेम मोदी दोपेर दो बज़े रायपूर एरपोर्ट पहुचेंगे पेम मोदी हेलिकॉप्टर के जरीए कांकेर जाएंगे पेम मोदी और दोपेर तीन बज़े कांकेर में होगी पेम मोदी की जर्जभा औ प्रथार मंचरी नरीन रमोदी आज एक बार फिर बस्तर के दौरे पर है साथ तारी को बस्तर में वोटकास्ट किया जाना है बस्तर की 12 सीटे और दुर्ग संभाग के 8 सीटों पर वोटकास्ट किया जाएगा और यहां पर देखिए बस्तर फते करने के लिए हर जोर आजमाईश बीजेपी की तरफ से की जारी है देश के प्रधार मंतरी खुद एक बार फिर बस्तर दौरे पे हैं पार्टी की पक्ष में माहौल बनाएंगे और साथी साथ चुनावी रैली को धाप देते में नजर आएंगे दो पेर दो गुजे राइपूर एरपोर्ट पहुचिंगे प्रधार मंतरी नरींद्र रमोदी और पीम की आजमन को लेकर पीम की दौरी को लेकर सुरक्षा वैवस्ता चाक चौवंद है और कारेकरताओं में गजब का उत्साह है सुशील सलाम जादर जौनकारी के साथ जुड़े हैं सुशील जब भी देश के प्रधार मंतरी नरींद्र रमोदी इप्षटीजगर और खास तोर पर बस्तर आते हैं तो उस तिने ऐसा लगता है कि कुछ आज बड़ा ऐलान करने वाले हैं और कहा ये भी जा रहा है कि आज खोशन पत्र जारी कर सकते हैं करें और यहां लगभा कूल कर चुपी है साथ ही मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहां वह सबाइस्तल है जाहां पर कुछ घंटों बात देश के परदान मतरी नरे जोदी जी पहुंचेंगे और सबहा को संबोधित करेंगे जिए इधर दिर्वाइव बनाए गई गई है इंतजार कर रहे हैं यहां पर सुरक्षा व्यवस्ता च्वाग च्वाबंदे लेकिन सुशील अब नहीं सईबो बदल के रही वो इसी के तहत कई ना कई घोशना पत्र आज यहां पर जारे किया जा सकता है क्या कुछ प्रमुक्रिया सकता है क्या कॉंग्रेस की तरफ से जो घोशना पत्र का ब्लूप्रिंट हालांकि कॉंग्रेस ने भी घोशना नहीं किया लेकिन ब्लूप्रिंट कॉंग्रेस का सामने आ चुका है उसके काट आज क्या देखने को मिल सकती है जी विल्कुल लोगों को यहां उम्मीद है कि यहां पर बढ़ी संख्या में पहुंच रहे हैं और नव विधान सभा के भाश्च्पा के जो प्रत्यासी हैं वहां यहां सामिल रहेंगे ठीक है यहां पर बस कितनी देर में यहां पर पियम मोदी पहुंचेंगे सुशील जी बिल्कुल पियम मोदी लगभग एक बज़े कांकेर पहुंच रहे हैं और वहां से खुली गाड़ी में सभा इस्तार में पहुंचेंगे जिसके बाद वहां भावच्च के पक्ष में परचार सभा को सम्होदित करेंगे वही नव विधान सभा के